Hello and welcome to my channel. मेरा नाम विजय है और आज के वीडियो का टाइटल है print contents of a file in reverse order. ठीक है, मतलब मुझे क्या करना है दोस्तों, मुझे एक फाइल के जो कंटेंट है वो एंड से बिगिनिंग तक रीड करना है कैरेक्टर बाय कैरेक्टर। ठीक है, तो इस वीडियो का ऑब्जेक्टिव हमारा जो है वो ये है कि सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम फाइल को रीड मोड में ओपन करेंगे। ठीक है, सपोज ये मेरी एक फाइल है जिसमें देखिए मैंने क्या लिखा है, A B C D E F G H up to Z. ठीक है, तो हम इस फाइल को रीडिंग मोड में ओपन करेंगे। चलिए फिर हम क्या करेंगे, we will move the file pointer to the end of the file using fseek function. दोस्तों एफसीक फंक्शन का काम क्या होता है, ये मूव करता है फाइल पॉइंटर को किसी पर्टिकुलर लोकेशन पे। तो यहाँ पे हमें मूव करना है file pointer at the end of the file, मतलब सपोज हमारा फाइल पॉइंटर अभी यहाँ पर आ गया। ठीक है, उसके बाद में क्या होगा, we will count the total number of bytes in a file. तो एफटेल फंक्शन की मदद से हम क्या करेंगे, टोटल नंबर ऑफ बाइट्स कितने फाइल में वो हमें काउंट करना है। अच्छा, ऐसा क्यों करना है, देखिए फिलहाल करंट पोजीशन मेरे फाइल पॉइंटर की ये है। देखिए एफटेल फंक्शन क्या करता है कि करंट पॉइंटर तक कितने बाइट्स रीड किए हैं या राइट किए हैं उतना वो रीड करता है। ठीक है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, अभी ये फाइल जो है, अभी जो ये फाइल पॉइंटर है तो एंड में है, इसका मतलब हम total number of bytes count कर रहे हैं। ठीक है, और फिर हम क्या करेंगे, now read from the end of the file character by character. ठीक है, फिर हम क्या करेंगे, इस फाइल पॉइंटर से पहले इस फाइल पॉइंटर को यहाँ पे मूव करेंगे वन कैरेक्टर, फिर इस जेड को रीड करेंगे, फिर हम फाइल पॉइंटर को दो कैरेक्टर से इधर मूव करेंगे। ठीक है, फिर वाई को रीड करेंगे, फिर थ्री कैरेक्टर, फिर एक्स को रीड करेंगे। ऐसा करते करते हम बिगनिंग ऑफ द फाइल तक पहुंच जाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पे हमें ये जो एफसीक फंक्शन है इसको समझना बड़ा ज़रूरी है। यहाँ पर लिख रहा हूँ मैं एफसीक एफ पी माइनस वन और ये सीक अंडरस्कोर एन। तो एफ पी मतलब दिस इज फाइल पॉइंटर जो कि अभी फाइल को पॉइंट कर रहा है। ठीक है, माइनस वन मतलब क्या है, दिस इज ऑफसेट। तो यहाँ पे वन मतलब वन ऑफसेट, वन बाइट से मैं क्या करूंगा, मूव करूंगा, और माइनस दिया है मतलब इस पोजीशन से उल्टी दिशा में। ठीक है, जनरली हम क्या करते हैं, बिगनिंग टू एंड जाते हैं, लेकिन यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, एंड टू बिगनिंग जाना है, इस वजह से यहाँ पे हम माइनस वन लिखा है। तो ये क्या करेगा, it will move file pointer one character from end. तो ये फाइल पॉइंटर को एक कैरेक्टर से मूव करेगा एंड से। ठीक है, सपोज अगर मैं लिखता हूँ F seek F P minus two seek underscore end, तो ये क्या करेगा, this will move file pointer two character from the end of the file. तो ये जो पोजीशन हमने दिया है इस पोजीशन से ये दो कैरेक्टर क्या करेगा, मूव करेगा, लेकिन कौन से साइड में, तो रिवर्स साइड में।
ठीक है, मतलब इसी तरीके से एक हमारा जो प्रोग्राम में एक चीज़ आने वाली है कि F seek F P minus I, ठीक है, तो ये माइनस आई मतलब क्या, आप इस आई की वैल्यू कुछ भी हो सकती है, one two three four fifteen sixteen, ठीक है। तो ये क्या करेंगे हम, move the file pointer I character, मतलब अगर आई की वैल्यू फिफ्टीन है तो माइनस फिफ्टीन हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे, इस पोजीशन से, मतलब सीक अंडरस्कोर एंड ये पोजीशन से हम क्या करेंगे, रिवर्स डायरेक्शन में हम मूव करेंगे इतने कैरेक्टर, आई कैरेक्टर। चलिए, तो इसके लिए अभी हम एक प्रोग्राम लिखते हैं। सबसे पहले देखते हैं, मुझे एक फाइल ओपन करना है, तो फाइल ओपन करने के लिए मुझे एक फाइल पॉइंटर पहले लिखना होगा, ठीक है। तो यहाँ पर लिख रहा हूँ मैं F I L E file, ठीक है। उसके बाद मुझे क्रिएट करना है फाइल पॉइंटर, तो मैं लिख रहा हूँ यहाँ पर एफ, ठीक है। फिर हम फाइल को क्या करेंगे, ओपन करेंगे। तो F open F P is equal to F open, ठीक है। फिर मुझे यहाँ पर लिखना है फाइल का नाम, तो वो है A B C dot T X T, ठीक है। फिर कौन से मोड में ओपन करना है हमें, फॉर रीडिंग पर्पस, तो यहाँ पे लिखूंगा मैं आर, ठीक है। चलिए फिर हम चेक करेंगे जो फाइल हम ओपन कर रहे हैं क्या वो ओपन हुई है, क्योंकि अगर नहीं हुई है तो एफ पी की वैल्यू नल हो जाएगी, ठीक है। और अगर एफ पी की वैल्यू नल हो जाती है तो हम यहाँ पे एक मैसेज डिस्प्ले करेंगे प्रिंट एफ एरर, ठीक है। और यहाँ से हम क्या कर देंगे, रिटर्न ज़ीरो, या फिर आप माइनस वन भी लिख सकते हो। एफ पी की वैल्यू नल नहीं है, इसका मतलब फाइल हमारी सक्सेसफुली ओपन हुई है, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, हम फाइल पॉइंटर को मूव करेंगे to the end of the file, तो वो करेंगे हम एफ सीक फंक्शन की मदद से। तो यहाँ पे लिखूंगा एफ पी पहला आर्ग्यूमेंट, फिर लिखूंगा यहाँ पे ज़ीरो क्योंकि मुझे सी मूव करना है, और फिर यहाँ पे लिखूंगा मैं सीक अंडरस्कोर एंड, ठीक है। इससे क्या हो जाएगा कि फाइल पॉइंटर जो है वो एंड में मूव हो जाएगा। अब मुझे दो और वेरिएबल डिक्लेयर करना है यहाँ पर, एक तो करूँगा मैं इंटीजर एफ टी और दूसरा वेरिएबल कर रहा हूँ integer I is equal to zero. F T किस लिए कर रहा हूँ, क्योंकि मुझे total number of bytes read करना है फ्रॉम करंट पोजीशन, ठीक है। तो फिलहाल फाइल पॉइंटर की करंट पोजीशन है एंड में, ठीक है। तो वहां तक कितने बाइट्स रीड हुए या टोटल नंबर ऑफ बाइट्स कितने, ये मुझे रीड करना है। सो यहाँ लिख रहा हूँ मैं F T is equal to F tail और यहाँ पर लिखना होगा मुझे फाइल पॉइंटर, ठीक है। इससे मुझे करंट पोजीशन मिल जाएगी, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, एक एक कैरेक्टर को रीड करना है। अब रिपीटेशन है, इसका मतलब हम लूप यूज करेंगे और लूप में यहाँ लिख रहा हूँ मैं while I less than F T, ठीक है, क्योंकि एफ़ टी की वैल्यू तो ज़ाहिर बात है टोटल बाइट्स जो एंड तक हो गए तो ज़ीरो से ज़्यादा ही हो गए। ठीक है, और आई की वैल्यू हमने क्या कर दी है फ़िलहाल ज़ीरो कर दिया है। ठीक है, तो पहले तो हम क्या करेंगे, पहले हम एक कैरेक्टर रीड करेंगे एंड से, फिर दो कैरेक्टर रीड करेंगे एंड से, फिर तीन, फिर चार, फिर पाँच, ऐसा करते करते जब तक एफ़ टी की वैल्यू हम मतलब आई की वैल्यू एफ़ टी नहीं हो जाती तब तक हम रीड करते रहेंगे। ठीक है, तो अभी यहाँ पे हम क्या करेंगे, आई की वैल्यू हम एक से बढ़ाएँगे, मतलब हमें एक कैरेक्टर रीड करना है, बाद में हम दो कैरेक्टर रीड करेंगे एंड से, फिर तीन कैरेक्टर, फिर चार कैरेक्टर, ऐसा करते करते एक समय ऐसा आएगा कि आई की जो वैल्यू है वो एफ़ टी से ग्रेटर हो जाएगी और ये लूप टर्मिनेट हो जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पर कर रहा हूँ मैं आई प्लस प्लस, क्योंकि मुझे वन कैरेक्टर रीड करना है तो आई की वैल्यू होगी वन। फिर यहाँ लिखेंगे हम एफ़ सिक्स, ठीक है, एफ़ सिक्स बाद में क्या करेंगे फिर एफ़ पी, ठीक है, और यहाँ लिखेंगे हम माइनस आई। अब आई की वैल्यू वन है मतलब एक कैरेक्टर को रीड करेगा, लेकिन कहाँ से, तो यहाँ लिखेंगे हम position that is seek underscore end. तो एफ़ सिक्स ने अभी क्या कर दिया कि यहाँ से माइनस वन मतलब एक कैरेक्टर रिवर्स में हमने रीड कर लिया, एक बाइट हमने रीड कर लिया। अब उसी को हमें क्या करना है, डिस्प्ले करना है कंसोल के ऊपर। सो हम यहाँ पे लिखेंगे प्रिंट एफ। अब क्या डिस्प्ले कर रहे हैं हम, कैरेक्टर, तो यहाँ लिखेंगे परसेंट सी, ठीक है। चलिए फिर अब परसेंट सी कैरेक्टर के लिए लिख रहे हैं तो कैरेक्टर रीड भी करना होगा, तो कैसे रीड करेंगे, using F get C function, और यहाँ पर सिंपली लिखूँगा मैं एफ पी। तो ये तीन स्टेटमेंट बड़े इंपॉर्टेंट है। आई की वैल्यू एक से बढ़ेंगी, फिर ये क्या करेंगे, उस फाइल पॉइंटर को मूव करेगा उतने ऑफसेट उतने बाइट, और प्रिंटफ क्या करेगा, करंट पोजीशन पे जो भी कैरेक्टर होगा उसे वो डिस्प्ले कर देगा। ठीक है, इस तरीके से लूप भी टर्मिनेट हो जाएगा क्योंकि आई की वैल्यू कभी ना कभी एफ टी से बड़ी हो ही जाएँगी। अब हम क्या कर देते हैं, ये क्लोज लिख के हम फाइल को क्लोज कर देते हैं। सो एफ पी लिख दिया यहाँ पर, ठीक है। चलिए अब इसका आउटपुट हम देख लेते हैं। तो देखिए ये रहा हमारे फाइल का आउटपुट, जो कि हमने फाइल को क्या कर दिया, रिवर्स में हमने प्रिंट कर लिया। ठीक है, आई होप दोस्तों आपको ये वीडियो जो है ये समझ में आया होगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching.